हेलो मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir science में। आज हम कक्षा दसवीं विषय विज्ञान के अध्याय नौ आनुवंशिकता एवं जैव विकास के महत्वपूर्ण ज्ञान आधारित प्रश्न को समझेंगे। आज का हमारा प्रश्न है,
गुणसूत्र क्या होते हैं, इनके कार्य लिखिए। क्या होते हैं गुणसूत्र? लीजिए चित्र आपको सब समझा देगा। हमारी कोशिकाओं का अनुवांशिक पदार्थ, ये कोशिका है। हमारी <clears throat> कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ कोशिका द्रव में नहीं बल्कि केंद्रक के अंदर पाया जाता है। कोशिका का अनुवांशिक पदार्थ, अनुवांशिक पदार्थ किसे कहते हैं हम? डीएनए को। यह कोशिका के कोशिका द्रव में नहीं बल्कि कोशिका के अंदर मिलने वाले केंद्रक में पाया जाता है। ये देखिए केंद्रक है, और केंद्रक के अंदर भी अनुवांशिक पदार्थ जो डीएनए है वो धागेनुमा एक विशिष्ट संरचना के रूप में देखने को मिलता है। धागेनुमा केंद्रक के अंदर मिलने वाली इस धागेनुमा कुंडलित संरचना को ही हम क्रोमोसोम्स या गुणसूत्र कहते हैं। तो हमारी, मैं गुणसूत्र की आपको दो परिभाषाएँ बताऊँगा। पहली परिभाषा यही है कि किसी कोशिका का संपूर्ण अनुवांशिक पदार्थ उसके केंद्रक के अंदर धागेनुमा कुंडलित संरचनाओं के रूप में पाया जाता है। केंद्रक में मिलने वाली इस धागेनुमा विशिष्ट संरचनाओं को हम क्रोमोसोम्स या गुणसूत्र कहते हैं। ये हुई हमारी पहली परिभाषा। अब हम दूसरी परिभाषा देख लेते हैं। ये देखिए, गुणसूत्र बना किससे है? गुणसूत्र बना है डीएनए से। और डीएनए पर क्या पाए जाते हैं? जीन्स। डीएनए के कुछ विशेष खंड जिन पर अनुवांशिक संकेत लिखे हुए रहते हैं, जिस पर बनने वाले प्रोटीन के संकेत लिखे हुए रहते हैं, उन डीएनए खंडों को हम जीन कहते हैं। तो डीएनए पर जीन पाए जाते हैं और ये जीन, जीन मिल रहा है डीएनए पर और डीएनए से बन रहा है गुणसूत्र। अर्थात गुणसूत्र के ऊपर जीन्स होते हैं। देखिए, जीन एक विशिष्ट डीएनए खंड है और इसी डीएनए से बना है गुणसूत्र, अर्थात गुणसूत्रों पर जीन्स पाए जाते हैं। प्रजनन के समय ये गुणसूत्र अपनी प्रतिलिपि बना लेते हैं, अपने ही जैसी एक और डुप्लीकेट कॉपी बना लेते हैं। इस क्रिया को हम स्वद्विगुणन या प्रतिलिपिकरण कहते हैं। तो कोशिका विभाजन के समय पहले गुणसूत्र अपनी प्रतिलिपि बनाता है, उसके बाद ये अलग-अलग कोशिकाओं में चला जाता है। तो इस प्रकार ये जो गुणसूत्र हैं ये जीन्स को वहन करने वाली इकाइयाँ हैं, ये अपने ऊपर जीन्स को धारण करते हैं और प्रजनन के द्वारा ये एक कोशिका से दूसरी कोशिका में या माता-पिता से संतानों में इस जीन्स को ले जाते हैं।
तो गुणसूत्र की नई परिभाषा बन गई कि गुणसूत्र जीन को वहन करने वाली वे वैयक्तिक इकाइयाँ हैं जो उत्तरोत्तर कोशिका विभाजन के समय नई कोशिकाओं या संतानों में जाती हैं और जीन्स को अगली पीढ़ी में पहुंचाती हैं, ताकि जीन्स के माध्यम से लक्षण भी अगली पीढ़ी यानी माता-पिता से संतानों में चले जाएँ। तो जीन्स को वहन करने वाली इकाइयाँ जो जीन्स को अगली पीढ़ी में ले जाती हैं गुणसूत्र कहलाती हैं। ये हुई हमारी गुणसूत्र की परिभाषा। अब गुणसूत्र का कार्य क्या है, गुणसूत्र का महत्व क्या है? तो देखिए, गुणसूत्र स्वद्विगुणन द्वारा नई कोशिकाओं और नए जीवों का निर्माण करता है। अभी हमने दिखाया, गुणसूत्र पहले अपनी प्रतिलिपि बनाएगा, फिर उसको नई कोशिकाओं में या नए जीवों में भेज देगा। जीन्स अर्थात लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी ले जाना, ये भी गुणसूत्र करता है। ये जीन्स हैं किस पर? जीन्स गुणसूत्रों के ऊपर ही हैं। तो गुणसूत्र जब एक कोशिका से दूसरी कोशिका में जाता है तो जीन या लक्षण भी एक कोशिका से दूसरी कोशिका या एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी अर्थात माता पिता से संतानों में चले जाते हैं। तो वही समझ लीजिए, जीन से यानी हम और गुणसूत्र यानी बस। तो गुणसूत्र बस है और जीन्स उसमें बैठी हुई सवारियाँ हैं। तो बस जाती है तो सवारी एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है। तो गुणसूत्र जा रहा है तो जीन भी अपने आप एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा रहे हैं। तो ये जीन्स को या लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाती हैं। साथ ही साथ ये शरीर की संरचना एवं क्रियाशीलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कैसे निभाते हैं? अगर किसी कोशिका में तेईस जोड़ी गुणसूत्र हैं तो वह जन्म लेने वाली संतान मानव होगी। अगर तेईसवां जोड़ा एक्स वाई है तो नर होगी, तेईसवां जोड़ा एक्स एक्स है तो मादा होगी। तो शरीर की संरचना, शरीर <clears throat> कौन सा जीव बनेगा, उस जीव का लिंग क्या होगा, कौन निर्धारण कर रहा है? गुणसूत्र निर्धारण कर रहे हैं। साथ ही साथ शरीर में होने वाली सारी क्रियाओं का निर्धारण भी और उन पर नियंत्रण भी गुणसूत्र और उन पर मिलने वाले जीन्स के द्वारा ही किया जाता है। अर्थात गुणसूत्र का अनुवांशिकी में, अर्थात लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी पहुँचाने में महत्वपूर्ण भूमिका है। तो ये हुए गुणसूत्र के कार्य।
उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे अधिक से अधिक लाइक तथा शेयर कीजिए एवं ऐसे ही अन्य शिक्षाप्रद वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।